आज की वीडियो में मैं ऐसे प्लांट्स लेकर के आई हूँ जिसमें फंगस बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो ऐसे 10 प्लांट्स के नाम बताऊँगी जिसमें फंगस बहुत ज़्यादा लगता है। तो उनमें से नंबर वन पे है लालटेना। लालटेना आजकल ड्रॉफ्ट वैरायटी में आ रहा है। ड्रॉफ्ट वैरायटी वाले लालटेना में ज़्यादा फंगस लगता है। इसका देसी वैरायटी में बिल्कुल नहीं लगता है। और ये प्लांट में फंगस इसलिए भी लग जाता है कि ये प्लांट बहुत स्वीट होता है। दूसरे नंबर पे मैंने क्रोटन को रखा है। ये प्लांट में भी फंगस बहुत ज़्यादा लग जाता है। देखिए, ये इस प्लांट में लग चुका था, इसको मैंने बहुत मुश्किल से बचाया है। आप आज ये प्लांट को देखेंगे और दूसरे दिन आपको इस प्लांट में पत्तियाँ झुकी हुई, तीसरे दिन आपको प्लांट्स बिल्कुल ख़त्म हुआ नज़र आता है। बहुत तेज़ी से लग जाता है इसमें। अगर आपको इसके फंगस का तुरंत पता चल जाता है और जल्दी ही इसका ट्रीटमेंट कर देते हैं तो फिर तो इस प्लांट को आप बचा लेंगे। लेकिन अगर ज़रा भी डिले होता है तो इसको बचाना मुश्किल होता है, क्योंकि क्रोटन का फंगस बहुत ही ख़तरनाक होता है, बहुत मुश्किल से हटाया जा सकता है। तीसरे प्लांट में मैंने कोचिया रखा है, इसका भी यही हाल होता है, बहुत ही अचानक से ये इसमें भी फंगस लग जाता है। फंगस वैसे ज़्यादातर आप देखेंगे अचानक ही दिखाई पड़ता है, लगता होगा उसमें पहले से, लेकिन दिखाई पड़ता है अचानक से, प्लांट बिल्कुल ही सूख जाता है। अगर आपको पता है कि किस प्लांट्स में फंगस लग जाता है तो उस प्लांट्स में हमें ट्रीटमेंट पहले ही करना चाहिए, यानी कि टाइम टू टाइम हमेशा फंगिसाइड डालते रहना चाहिए। फोर्थ नंबर पे मैंने चंपा को रखा है। चंपा में फंगस जब लग जाता है तो हमें थोड़ा टाइम देता है, यानी कि कुछ दिन के बाद इसका सिम्टम दिखाई देता है, कुछ दिन के बाद ये पत्तियाँ इसकी ख़राब होने लगती हैं, मुड़ने लगती हैं, जड़ जो है गलने लगता है, यानी कि ये अपने आप को रिवाइव करने के लिए थोड़ा टाइम देता है। और अगर मान लीजिए आपका ये ख़राब हो भी गया प्लांट, तो जहाँ से ये ख़राब हुआ है वहाँ से आप इसको कट कर दे, कट करके जो ख़राब वाला पोर्शन है उसको हटा दे और जो अच्छा है उसमें फंगिसाइड अच्छे से लगा करके मिट्टी को ट्रीट करके आप दूसरी जगह दूसरा प्लांट तैयार कर सकते हैं। बल्कि उसके कई कटिंग करके आप उससे कई प्लांट लगा लीजिए कि अगर एक नहीं भी चला तो दूसरा चल जाएगा आपको। इससे जितने भी कटिंग करके आप लगाएँगे उसके नए नए प्लांट्स उससे तैयार हो जाते हैं। फिफ्थ नंबर पे मैंने गुड़हल को रखा है। गुड़हल में भी बहुत तेज़ी से फंगस लगता है। इसकी कोई भी वैरायटी हो, चाहे देसी हो चाहे हाइब्रिड हो, सभी में लग जाता है। आपको ये भी थोड़ा सा टाइम देता है, क्योंकि इस ज़्यादातर ये प्लांट जो है मोटे-मोटे बड़े-बड़े होते हैं, तो जब लगता है तो थोड़ा आपको टाइम देगा कि हाँ प्लांट ख़राब होने वाला है, तो आप अगर इसे बचाना चाहें तो बचा सकते हैं, लेकिन थोड़ा मुश्किल इसमें भी होता है। ये भी प्लांट स्वीट प्लांट होता है, जैसे मैंने लालटेना के बारे में बताया था, क्योंकि इसकी पत्तियाँ और फ्लावर जो है अगर आप खाते हैं तो वो मीठा होता है, इसी के कारण मैं बोल रही हूँ कि प्लांट स्वीट होता है। स्वीट प्लांट में फंगस के साथ साथ मिली बग का बहुत अटैक होता है। तभी आपने देखा होगा कि गुड़हल के प्लांट्स में और लालटेना के प्लांट्स में मिली बग का अटैक भी बहुत ज़्यादा होता है। फिर हमें गुड़हल में भी हमेशा फंगिसाइड यूज करना चाहिए।
सिक्स नंबर पे गुलाब है। गुलाब में भी फंगस बहुत लगता है। इसमें जो फंगस लगता है उसका नाम डाईबैक होता है, यानी डाईबैक के नाम से फंगस इसका जाना जाता है। इसमें डाईबैक में होता है, इसकी जो ब्रांचेस होती है वो अचानक से सूख करके ऊपर की ओर सूखना शुरू होता है। जैसे नीचे से शुरू होगा और ऊपर से आधा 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 करके सूखता चला जाता है। एक अगर सूखना शुरू हो जाए ब्रांच तो दूसरा को सुखा देता है, तीसरे को सुखा देता है। इसलिए हमें जैसे ही पता चले हमें इसका ट्रीटमेंट कर लेना चाहिए और पहले से भी हमें इसमें फंगिसाइड यूज हमेशा करते ही रहना चाहिए। अगला प्लांट मैंने विंका लिया है। विंका सदाबहार वाला प्लांट, ये ड्राफ्ट वाले की बात मैं कर रही हूँ, देसी वाले विंका की बात नहीं कर रही। देसी वाले को विंका शायद कहते भी नहीं है, उसे सदाबहार ही कहते हैं और इसे विंका कहते हैं। ये इसमें जो है काफ़ी तेज़ी से फंगस लगता है और इसमें अगर फंगस लग गया तो ये आपको नेक्स्ट डे डे प्लांट जो है बिल्कुल मरा हुआ मिलेगा, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत छोटे-छोटे प्लांट होते हैं। इस वजह से अगर एक दिन आपको लग गया फंगस तो दूसरे तीसरे दिन आपको ये प्लांट बिल्कुल ही ख़राब स्थिति में मिलेगा, यानी कि बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है। इसलिए हमें इसमें पहले से ही फंगिसाइड यूज करते रहना चाहिए। देसी वाला सदाबहार बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लांट होता है, आप इसको बिना केयर के भी अच्छे से चला सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट मैंने एडेनियम को रखा है। एडेनियम के बारे में तो सभी जानते हैं कि ये प्लांट में फंगस कितना ज़्यादा लगता है। ये देखिए, इस, इस दोनों प्लांट में कितनी बार फंगस लग चुका है, लेकिन मैंने इसमें ट्रीटमेंट किया तो ये इसी में फिर से ठीक होता चला गया। नीचे से आप देख रहे हैं येलो है और कहीं-कहीं पर अभी भी इसमें कुछ-कुछ स्पॉट आपको नज़र आ रहा होगा, ये फंगस ही लगा हुआ है, लेकिन इसमें ही मैं इसमें ट्रीट करती रहती हूँ और ये ठीक होता रहता है, चलता रहता है। दूसरे गमले में मैंने इसको कई सालों से शिफ्ट नहीं किया है, इसी में ही चलता रह रहा है। कई बार इसमें फंगस लग चुका है, मैं इसी में ही नेचुरली ट्रीटमेंट करती रहती हूँ, फंगस को हटाती रहती हूँ और अपने आप ये रिवाइव होता रहता है। एडेनियम एक ऐसा प्लांट है कि बिना फंगिसाइड के आप इस प्लांट को चला ही नहीं सकते हैं, हमेशा ही इसमें फंगिसाइड की रिक्वायरमेंट होती रहती है। मैं हमेशा नेचुरल फंगिसाइड का यूज़ करती हूँ, इसी वजह से थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन काफ़ी हद तक फंगस को कंट्रोल कर लेती हूँ। नेक्स्ट प्लांट आता है लक्की बैम्बू। इसमें भी फंगस लग जाता है। अगर इसमें फंगस लग जाता है तो एक स्टेम पहले ख़राब होता है, वो येलो हो जाता है, गलने लगता है और जैसे ही एक में अगर लग जाता है तो दूसरे में लग जाता है, तीसरे में लग जाता है, चौथे में लग जाता है। ऐसे कर कर के एक एक प्लांट जो है, एक एक इसका स्टेम जो है ख़राब होना शुरू हो जाता है और प्लांट जो है बिल्कुल ही ख़राब हो जाता है। इसे हमें, इसलिए हमें इसे भी पहले ही ट्रीट कर लेना चाहिए। और उसके बाद आता है एरिका पाम। एरिका पाम में भी बहुत फंगस लगता है, इसकी जड़ों में ही ज़्यादातर होता है। इसके भी स्टेम्स में दिखाई देता है, लेकिन जड़ में पहले लग करके स्टेम की ओर आगे की ओर बढ़ता है और अचानक से ये भी पौधा ख़राब होना शुरू कर जाता है। तो इसलिए हमें इसमें भी ट्रीटमेंट फंगिसाइड का पहले ही कर लेना चाहिए।